जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका शिक्षा कंपटीशन क्लासेस में। दोस्तों आज की इस video में महिला आर्मी रैली भर्ती 2021 की बात करेंगे। दोस्तों महिला आर्मी रैली भर्ती साल में एक बार आती है, तो 2021 की महिला आर्मी रैली भर्ती आ चुकी है। आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन 6 जून 2021 से 20 जुलाई 2021 तक कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, 6 जून से इसका ऑनलाइन आवेदन ओपन हो चुका है और लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन की 20 जुलाई 2021 है। अब चलिए इस भर्ती के बारे में पूरा आपको डिटेल से बता देते हैं कि इसके लिए एज कितनी चाहिए, हाइट कितनी चाहिए और योग्यता यानी क्वालिफिकेशन कितना चाहिए। ध्यान में रखिएगा, जो महिला आर्मी रैली भर्ती आई है तो पूरे भारत के लिए है। आप भारत के किसी भी राज्य से हों, इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए अब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन करके पूरा डिटेल से बता देते हैं। देखें, जो भर्ती है तो सोल्जर जनरल ड्यूटी है और सिर्फ महिलाओं के लिए है, Women Military police है, ध्यान रखिएगा। और एज इसके लिए साढ़े सत्रह साल से इक्कीस होनी चाहिए। सिर्फ जीडी की भर्ती है। और यहाँ पे देखिए एकदम से डेट ऑफ बर्थ बता दिया है कि अगर आपका जन्म 1 अक्टूबर 2000 से 1 अप्रैल 2004 के बीच हुआ है, ध्यान रखिएगा साढ़े सत्रह से इक्कीस साल के बीच के के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। लेकिन बगल में आप देखिए स्पेशल रूप से पूरा डिटेल से बता दिया है कि आपका जन्म 1 अक्टूबर 2000 से लेकर के 1 अप्रैल 2004 के बीच अगर हुआ है तो आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। चलें, हाइट के लिए बताया है कि हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए, ये ध्यान रखनी चाहिए। कितना होना चाहिए? एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए। चलें अब क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। क्वालिफिकेशन के, के बारे में बता रहा है कि दसवीं में आपके 45% मार्क्स होने चाहिए। ध्यान रखिएगा, जो नॉर्मल रैली भर्ती आती है लड़कों के लिए उसमें भी जीडी में यही क्वालिफिकेशन रहता है कि दसवीं में आपके 45% हों। और महिला आर्मी रैली भर्ती में भी यही बोल रहा है कि दसवीं में आपके न्यूनतम कितने परसेंट होने चाहिए, 45%। और प्रत्येक सब्जेक्ट में आपके 33%, ध्यान रखिएगा, प्रत्येक सब्जेक्ट में आपके 33% यानी प्रत्येक सब्जेक्ट में आपके 33 नंबर अनिवार्य हैं। अगर आपके उसमें ग्रेस लगा है तो आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ध्यान में रखिएगा कि महिला आर्मी रैली भर्ती में परसेंटेज के बेस में कट ऑफ बनता है, उसके बाद ही फिजिकल होता है। इसके लिए हम एक वीडियो अलग से बताएंगे कि महिला आर्मी रैली भर्ती की भर्ती की प्रोसेस क्या है, स्टेप बाय स्टेप पूरा डिटेल से आपको बताएंगे। तो आप समझ गए होंगे कि अभी आपको अगर फॉर्म अप्लाई करना है तो नॉर्मली आपके दसवीं में 45% होने चाहिए और प्रत्येक सब्जेक्ट में आपके 33% यानी 33 मार्क्स अनिवार्य हैं।
देखें यहाँ थोड़ा सा फिजिकल के बारे में भी बताया कि फिजिकल आपका वही एक दशमलव सोलह किलोमीटर आपका फिजिकल रहेगा, जिसमें ध्यान रखिएगा जो टाइमिंग आपको दी जाएगी तो साढ़े सात मिनट का दिया जाएगा। और जिनको छूट दी जाएगी, ध्यान रखिएगा अभी मैं छूट के बारे में बताऊंगा कि किस किस राज्य को कौन से अभ्यर्थियों को छूट मिलेगी, तो उनके लिए आठ मिनट तक का टाइम रहेगा। और लॉन्ग जंप दस फीट रहेगा, ध्यान रखिएगा इसमें सिर्फ आपको क्वालिफाइड करना है। और हाई जंप आपका क्या रहेगा, तीन फीट रहेगा। चलिए ये आपका फिजिकल हो गया। इसमें और नीचे आप आएंगे तो एनसीसी के बारे में भी दिया गया है, एनसीसी वालों को भी छूट में रहेगा। आप यहाँ देख सकते हैं ए बी सी, जो महिलाएं एनसीसी की हैं तो उस हिसाब से उनको छूट मिलेगी और रिलेशन वालों को भी थोड़ा छूट मिलेगी। अब चलिए देख लीजिए टोटल पोस्ट के बारे में। सबसे ऊपर आप पीडीएफ में आएंगे तो आप देखिए यहाँ स्पष्ट बता रहा है कि अब टोटल पोस्टों की संख्या सौ है पूरे देश में। ध्यान में रखिएगा हर साल जो भर्ती आती है तो लगभग सौ पोस्ट में ही आती है। टोटल पोस्टों की संख्या कितनी है, सौ। यही कारण है कि परसेंटेज बेस पर ही मेरिट बन जाता है फिजिकल के लिए। और ऑनलाइन आप आवेदन करेंगे, उसके बाद आपका मेरिट बनेगा परसेंटेज बेस पर और उसके बाद फिर आपका फिजिकल होगा। देखें 6 जून 2021 से 20 जुलाई 2021 तक आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। जो फिजिकल और रिटर्न सेंटर बता रहा है तो आप देख लीजिए अम्बाला, लखनऊ, जबलपुर, बेलगांव, पुणे और शिलोंग। ध्यान रखिएगा आपके नज़दीक जो हो वही सेंटर आप ले सकते हैं। और इसके बाद फिर से वही क्वालिफिकेशन के बारे में बताया है। तो दोस्तों ये महिला आर्मी रैली भर्ती के बारे में हमने जानकारी दी है, जिसका ऑनलाइन आवेदन 6 जून से शुरू हो चुका है। उसके बाद भी अगर आपका कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वैसे हम इसके बारे में एक पूरा वीडियो डिटेल से बताएंगे कि महिला आर्मी रैली भर्ती की भर्ती की प्रोसेस क्या है, स्टेप बाय स्टेप। जैसे आप सबसे पहले फॉर्म अप्लाई करेंगे, उसके बाद आपका फिजिकल होगा, कितने दिन का समय मिलता है, फिजिकल के बाद पेपर में कितना समय मिलता है, कट ऑफ कितना जाता है, इसके बारे में अगला वीडियो हम डिटेल से बताएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बहुत जल्द अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।